स्वागत है आप सब लोगों का Nayan Ultimate यूट्यूब चैनल पे। तो हम लोग यहाँ पे आज मौर्य वंश पार्ट-2 में बिन्दुसार के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट फर्स्ट में हम लोगों ने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा था कि मौर्य वंश की जो है स्रोत क्या क्या है, जैसे साहित्यिक साक्ष्य था, पुरातात्विक साक्ष्य थे और कुछ विदेशी लेखकों में जैसे कि मेगास्थनीज की कृति इंडिका वगैरह थी। फिर इसके वंश के बारे में हम लोगों ने देखा था कि इतिहासकारों में किस तरीके से मतभेद था। इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि उन्होंने किस तरीके से घनानंद को हरा के चाणक्य की सहायता से मौर्य वंश की गद्दी पे बैठता है। तमाम सारी चीज़ें देखी थी। यहाँ पे हम लोग ये पार्ट टू में आज इस पढ़ेंगे कि बिन्दुसार के बारे में। तो सबसे इम्पोर्टेंट मैं एक पॉइंट बताने जा रहा हूँ यहाँ पे कि आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है। एक हर्यक वंश के संस्थापक था जिसका नाम था बिंबिसार, इसका नाम बिंबिसार था। ये कौन था? हर्यक वंश का संस्थापक था। और यहाँ पे बिम-, बिंदुसार है, ठीक है, और ये बिं-, बिंबिसार था। तो आप लोगों को इस पॉइंट में कंफ्यूज नहीं करना है। बिंबिसार जो था वो हर्यक वंश का था और मौर्य वंश में हम लोग जो है बिंदुसार के बारे में पढ़ते हैं। बिंदु लगा हुआ है यहाँ पे, याद रखना, मौर्य वंश में जो है उसमें बिंदु लगा हुआ है। तो सबसे पहले उसका शासन देखेंगे कब से कब तक रहा था। तो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में, ये कब? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व, आप लोग ये याद रखना, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में इस साम्राज्य की गद्दी पे बैठता है मौर्य साम्राज्य की, और दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक शासन करता है। और ये कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य जो था, जो कि मौर्य वंश की स्थापना किया था, इसका पुत्र था और इसकी मृत्यु के बाद गद्दी पे बैठता है। और इसका अन्य सारे कई सारे नाम है, जैसे कि अमित्रघात के नाम से जाना गया है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक, जैसे चीन, चीनी ग्रंथ में बिंदुपाल कहा गया है, जैन ग्रंथ में सिंहसेन कहा गया। तो हम लोग इसके बारे में भी चर्चा करेंगे जो कि एग्जाम में आते रहते हैं अक्सर। तो इसका अन्य नाम जैसे अमित्रघात के नाम से प्रसिद्ध होता है। अमित्रघात का अर्थ होता है यहाँ पे शत्रु विनाशक। आप लोग लिख ले इस पॉइंट को, अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक, जो शत्रुओं का नाश करने वाला हो। और इसके अन्य कई सारे नाम है, जैसे कि जैन ग्रंथ में से सिंहसेन कहा गया है, इंपॉर्टेंट है। वायु पुराण में भद्रसार कहा गया है। बिंदुसार को वायु पुराण में दूसरा नाम है भद्रसार। जैन ग्रंथ में बिंदुसार का दूसरा नाम सिंहसेन है। तो एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि बताओ जैन ग्रंथ के अनुसार बिंदुसार का नाम क्या था, तो सिंहसेन था। वायु पुराण के अनुसार बिंदुसार का नाम क्या था, तो भद्रसार था। और चीनी विवरण में बिंदुपाल बताया गया है। ये आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे। और, और आजीवक संप्रदाय की यदि बात की जाए, जिसके प्रवर्तक कौन थे, मखली गोसाल था। आप लोग ये पॉइंट याद रखना। अब यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट बन रही है कि बिंदुसार के समय में ही जो है मौर्य वंश में दो विद्रोह हुए थे, तक्षशिला में दो विद्रोह हुए थे, जिसे दबाने के लिए सबसे पहले उन्होंने सुसीम को भेजता है। जब सुसीम से नहीं हो पाता है तो फिर उसे दबाने के लिए अशोक को भेजता है। तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है, आप सब लोगों को। सबसे पहले सुसीम को भेजता है और बाद में अशोक को भेजता है। और कहाँ हुआ था ये विद्रोह? तक्षशिला में हुआ था, आप लोग याद रखना। इसके बाद एक सीरिया का शासक होता है, जिस सीरिया, सीरिया का शासक कौन था? एंटियोकोस प्रथम ने क्या किया, डायमेकस नाम का एक राजदूत जो है बिंदुसार के दरबार में भेजते हैं। डायमेकस कौन था? मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी। कौन था? मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी के नाम से भी जाना जाता है, आप लोग याद रखना। मेगास्थनीज के बारे में हम लोगों ने फर्स्ट वीडियो में पार्ट फर्स्ट में देखा था, उन्होंने इंडिका की रचना की थी। तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है, सारा पॉइंट देखना है। तो यहाँ पे मैं एक बार और एक पॉइंट बताना चाहूँगा। सीरिया का शासक एंटियोकस प्रथम ने क्या किया, डायमेकस नाम का एक राजदूत जो है बिंदुसार के दरबार में भेजा। जो डायमेकस कौन था? मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी था। और इसके बारे में जानकारी हमें स्ट्रेबो नामक एक इतिहासकार दे रहा है, तो आप लोग याद रखना यहाँ पे एक पॉइंट। एक और पॉइंट है, बिंदुसार ने क्या किया, जब संधि हो जाती है एंटियोकस प्रथम से तो उसे तीन चीज़ों की मांग की थी। सूखी अंजीर की मांग की थी, सूखी मदिरा और एक दार्शनिक की मांग की थी। दो चीज़ों को उन्होंने भेज दिया था, सूखी अंजीर और मदिरा, और दार्शनिक नहीं भेजा था। उसके अनुसार दार्शनिक जो है वो भेजने का चीज़ नहीं होता, उसके रीति रिवाज में ऐसा नहीं है, तो उन्होंने इसलिए दार्शनिक को नहीं भेजा था। और इसके, इसके काल में भी चाणक्य ही प्रधानमंत्री हुआ करता था, लेकिन बाद में खल्लाटक बना था। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन रही है यहाँ पे कि खल्लाटक जो है मौर्य वंश में किसके कार्य में बना था, तो इसके काल में चंद्रगुप्त मौर्य के, के काल में नहीं बल्कि बिंदुसार के काल में बना था। तो मैं आप लोगों को एक बार और बताना चाहूँगा ताकि आपका ये चीज़ परफेक्ट हो जाए। और पिछला वीडियो आप लोग जरूर देखना, पार्ट फर्स्ट में चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में मैंने बताया था। और एक तीसरा पार्ट इसकी आने वाली है बहुत जल्द, जिसमें अशोक के बारे में मैं बताऊंगा। एक चौथा पार्ट बताया भी बनेगा जिसमें मौर्य साम्राज्य के प्रशासन संबंधित बातें मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे मैं एक बार और बताना चाहूँगा, बिंदुसार जो कि दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक शासन करता है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु के बाद ये गद्दी पे बैठता है और चंद्रगुप्त मौर्य का एक पुत्र होता है, इसका अन्य नाम है अमित्रघात के नाम से प्रसिद्ध है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक, यानी कि शत्रुओं का नाश करने वाला। जैन ग्रंथ में इसे सिंहसेन कहा गया है, वायु पुराण में भद्रसार कहा गया है, चीनी विवरण में बिंदुपाल कहा गया है। आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे। आ, उस आजीवक संप्रदाय के यदि प्रवर्तक की बात किया जाए तो मखली गोसाल थे। और तक्षशिला में इसके काल में ही दो विद्रोह हुए थे, जिसे दबाने के लिए पहले सुसीम को भेजता है, बाद में अशोक को भेजता है। और सीरिया शासक एंटियोकस प्रथम ने डायमेकस नाम का एक राजदूत इसके दरबार में भेजा। और ये डायमेकस कौन होता है? स्ट्रोबो का, स्ट्रोबो के अनुसार ये डायमेकस कौन होता है? मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी होता है। और ये मेगास्थनीज जो था इंडिका नाम का पुस्तक लिखा था, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बिंदुसार ने एंटियोकस प्रथम से तीन चीज़ों की मांग की थी। प्रथम होगी सूखी अंजीर, अंगूरी मदिरा और एक दार्शनिक। तो दो चीज़ उन्होंने भेज दिया, सूखी अंजीर और अंगूरी मदिरा, लेकिन दार्शनिक नहीं भेजा। इसके रीति रिवाज में ऐसा नहीं था। आरंभ में चाणक्य ही प्रधानमंत्री था, बाद में खल्लाटक बना। तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों को ये पार्ट सेकेंड पार्ट जो अपना है वो बहुत ही अच्छा लगा होगा। बाकी थर्ड पार्ट मैं ला रहा हूँ जिसमें अशोक के बारे में बताऊँगा। तो फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने मौर्य साम्राज्य के बारे में कैसे देखा था कि स्थापना का स्रोत क्या है, फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा था। यहाँ पे आज हम लोग बिंदुसार के बारे में पढ़ रहे हैं और नेक्स्ट लेक्चर में अशोक में बताऊंगा आप लोगों को, और इससे अगले में फिर इसका प्रशासन बताऊंगा। फिर मौर्योत्तर काल आएगी, विभिन्न सारे जो वंश है, इसके बाद फिर गुप्त वंश पढ़ाऊंगा, गुप्तोत्तर काल भी आएगी। इसी तरीके से हमारा प्राचीन भारत का जो ये टॉपिक्स सिलेबस है अब जल्द, बहुत जल्द खत्म होने वाली है। और बाकी मध्यकालीन की सीरीज तो चल ही रही है, आप लोग वो भी देख सकते हो। और आप बहुत जल्द इस जैसे ही ये खत्म हो जाएगी इसके बाद हम लोग आधुनिक भारत पर चर्चा करेंगे और उधर पॉलिटी चल ही रही है। बहुत जल्द ज्योग्राफी भी शुरू करने जा रहा हूँ, तो आप सब लोग हमारे साथ बने रहना सब लोग।